Welcome back guys. जब आप mtpkit की फर्स्ट और सेकंड डोज लेते हो, सेकंड डोज में जो 2 tablet होती हैं misoprostol की वो लेनी होती है, तो जब आप इनको ले लेते हो तो आपको bleeding start हो जाती है। तो फिर डाउट रहता है कि आगे की जो पेंडिंग 2 डोज हैं वो लेनी ज़रूरी है कि नहीं है, या फिर हमारा 3 tablet से ही काम हो जाएगा। साथ ही लोगों को ये भी डर रहता है कि 3 tablets लेने से ही आपको इतनी हैवी bleeding हो रही है, अगर हमने आगे की जो 2 tablets हैं वो ली और आपको हैवी bleeding हुई तो उसको मैनेज कैसे करेंगे। और कभी-कभी ये भी डाउट रहता है कि 2 tablet लेने से जो आपको हैवी क्रैम्पिंग हुई है उसके डर के कारण कि वो दोबारा से आपको दर्द ना हो और bleeding तो स्टार्ट हो गई है तो फिर हम लोग जो पेंडिंग 2 tablets है उसको लेना ही स्किप कर दें, तो उससे क्या आगे कोई परेशानी होगी कि नहीं होगी। इन सभी बातों को हम लोग एक एक करके इस video में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, जो किट है उसकी जो फर्स्ट tablet होती है mifepristone की होती है, ये फर्स्ट tablet 200 milligram की होती है और जो पेंडिंग 4 tablet हैं वो, अ, सिंगल tablet 200 microgram की होती है और 4 tablets 800 माइक्रोग्राम की हो गई। ठीक है, अब जैसा मैंने आपको मेथड बताया था उस मेथड के थ्रू बहुत ही रेयर केसेस में आपको फर्स्ट tablet से bleeding start होती है। ठीक है, लेकिन कभी-कभी रेयर केसेस में आपको bleeding start हो सकती है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी जो कल की वीडियो आई थी उसमें मैंने आपको बता दिया था कि पहली गोली से bleeding क्यों स्टार्ट होती है, फिर आपको आगे क्या करना है। लेकिन अब क्या है कि फर्स्ट tablet ले ली उससे कुछ नहीं हुआ और जो नेक्स्ट 2 tablets थी जब आपने ली तो आपको bleeding start हो गई। अब लोगों को कंफ्यूजन होती है कि आगे क्या करना है, आगे की tablet लेना ज़रूरी है कि नहीं है, क्या इससे ही काम हो जाएगा जो 3 tablets ली हैं। ठीक है, तो देखिए भाई, आपने जो 3 tablets ली है ना उससे आपको bleeding तो हो गई स्टार्ट, ठीक है, लेकिन जो पेंडिंग 2 tablets है उससे आपको bleeding कंट्रोल होती है। और जो लोड डोज होती है अबॉर्शन को कंप्लीट कराने के लिए वो 5 tablet की होती है, 3 tablet लेने का कोई मतलब नहीं होता है। अगर आप 3 tablet लोगे तो आपका इनकम्प्लीट अबॉर्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे और बहुत कम चांसेस होते हैं कि 3 tablet लेने से किसी का अबॉर्शन क्लियर हो। दूसरी बात यह है कि आपको ये भी डर रहता है कि, अ, अगर हमने जो है पेंडिंग 2 tablets ली और उससे हैवी bleeding हो गई तो फिर कैसे मैनेज करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। 3 घंटे के बाद आपको 2 डोज लेनी होती है, उससे आपको जो, अ, bleeding है अगर नहीं हुई है तो वो स्टार्ट हो जाती है और अगर हो गई है तो आपको आगे सीवियर bleeding ना हो वो भी इन 2 tablet से ही कंट्रोल होती है, ठीक है। कहने को तो ये जो 4 tablets हैं ये misoprostol सेम ही है, लेकिन जो फर्स्ट 2 tablet होती हैं इनसे bleeding start होती है और जो नेक्स्ट की 2 tablet होती है उससे आपको ज़्यादा bleeding ना हो उसको कंट्रोल करती हैं ये 2 tablets. और जो भी ऑथेंटिक मेथड्स हैं, इतनी रिसर्चेज हुई हैं, उसमें आपको 4 tablet misoprostol की लेनी ही लेनी होती हैं। मेरे पास ना खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जिन लोगों ने 3 tablets लेके, अ, ट्राई किया है ना अबॉर्शन के लिए, उनका अबॉर्शन क्लियर हुआ ही नहीं है। पहली बात तो bleeding ही बहुत टाइम तक रहती है, अगर आपकी bleeding बंद हो जाती है तो आपको दोबारा से bleeding start हो जाती है। और बाय चांस अगर आपका अबॉर्शन क्लियर हो भी जाए तो फिर आगे फ्यूचर, अ, प्रेगनेंसी में कंसीव करने में बहुत प्रॉब्लम आती है। अगर मेरे पास वो कमेंट हुआ या फिर मैसेज हुआ तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दे दूंगा उसका। तो ऐसी गलती मत करना, कंप्लीट किट लेना ताकि आपका जो अबॉर्शन है वो क्लियर हो। और जो मेथड बताया था ऑथेंटिक मेथड, अगर उससे लोगे तो 7 से 12 दिन में जो है bleeding बिल्कुल बंद हो जाती है। कंफर्मेशन के लिए आपको फोर्टीन्थ डे पर अल्ट्रासाउंड कराना होता है और ट्वेंटी वन डे पर आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए इस video को देख लेना। आज की video यहीं पर ख़त्म करते हैं। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.